चांदी के दाम में बम्पर गिरावट।
सोने की कीमतों में आया भयंकर तूफान, उड़ गए सराफा बाजार, निवेशकों की हुई बल्ले बल्ले तो सोना व चांदी के गहने बनवाने वाले हो जाएं सावधान। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोना चांदी के भाव लाइव की एक और नई वीडियो में। दोस्तों देखा जाए तो लगभग सात से आठ महीने के बाद आज सोने की कीमतों में जोरदार बदलाव देखने को मिला है, या यूं कहें कि आज सोने की कीमतों ने सबसे बड़ा इतिहास रचा है। ऐसे में यदि आप भी सोना व चांदी खरीदने के शौकीन है तो सावधान हो जाएं, या फिर आपको बता दें आपने सोने में निवेश किया है तो आपकी बल्ले बल्ले है। जी हां, जिन भाइयों बहनों ने हमारे कहने से पहले सोने में निवेश कर लिया है वो सभी मालामाल हो चुके हैं, क्योंकि देखा जाए तो आज सराफा बाजार में सोने की कीमतों ने नया इतिहास रचा है। ऐसे में चलिए जान लेते हैं आज भारतीय सराफा बाजार के अनुसार अट्ठारह कैरेट, बाईस कैरेट और चौबीस कैरेट के हिसाब से सोने के ताजा भाव क्या है। साथ ही आपको बताएंगे आज एक किलो चांदी का ताजा भाव क्या है, वह जानेंगे आज एक तोला सोने का ताजा भाव क्या है। ये सभी बातें इस वीडियो में बिल्कुल विस्तार से जानेंगे। साथ ही आपको बताएंगे दीपावली धनतेरस तक सोने व चांदी की क्या स्थिति बनने वाली है। तो आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा खास है। वीडियो को शुरू से लेके आखिरी तक बिना स्किप किए हुए देखना, क्योंकि आप लोग वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं जिससे आपको संपूर्ण जानकारी नहीं मिल पाती है। उसके बाद जब आप सुनार की दुकान में जाते हैं तो वहां आप ठगी का शिकार हो जाते हैं, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। रोजाना सोने व चांदी के ताजा भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें। चलिए पहले जान लेते हैं आज चांदी के क्या भाव हैं। दोस्तों आज एक ग्राम चांदी का भाव सतासी रुपए पचहत्तर पैसे है। आठ ग्राम चांदी का भाव सात सौ दो रुपए है। दस ग्राम चांदी का भाव आठ सौ सतहत्तर रुपए छप्पन पैसे है। सौ ग्राम चांदी का भाव आठ हजार सात सौ पचहत्तर रुपए छह पैसे है। वहीं आज एक किलो चांदी का भाव सतहत्तर हजार सात सौ छप्पन रुपए है। आपको बता दें पिछले कुछ दिनों से चांदी के दामों में लगातार तेजी आ रही थी। आज चांदी खरीदने वालों के लिए अच्छा मौका है, क्योंकि आज चांदी के दामों में जोरदार गिरावट आई है। देखा जाए तो आज एक किलो चांदी में ग्यारह सौ इकसठ रुपए की शानदार गिरावट आई है। कल एक किलो चांदी का भाव था अठासी हजार नौ सौ सत्रह रुपए और आज एक किलो चांदी का भाव है सतासी हजार सात सौ छप्पन रुपए। आपको बता दें ये भाव विदाउट जीएसटी है। इस भाव के ऊपर जब आप सोने के गहने बनवाते हैं तो सुनार आपको तीन प्रतिशत जीएसटी अलग से लगाकर भाव बताता है। वहीं देखा जाए तो जिन माताओं बहनों ने सोने व चांदी में निवेश किया था वो सभी मालामाल हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें यदि आपने भी बजट के बाद सोने व चांदी में निवेश किया था तो इस समय आपका सोना निकालने का सही समय है। और यदि आप और ज्यादा पैसे और ज्यादा लाभ कमाना चाहते हैं तो आपको थोड़ा और इंतजार करना चाहिए, क्योंकि इस साल के आखिरी तक एक बार फिर से सोने व चांदी के दाम बड़ा इतिहास रचेंगे। क्योंकि आपको बता दें अभी त्योहारी सीजन है, अभी सोने के दाम कंट्रोल में रहेंगे। आने वाले दिनों में सोने व चांदी के दामों में गिरावट आ सकती है, इसका कारण यह है कि सोना तो महंगा हो रहा है, लेकिन चांदी के दामों में तेजी नहीं आ रही है। चांदी के दामों में गिरावट आ रही है और जब दोनों धातुएं एक साथ ऊपर की ओर जाती हैं तभी सोने व चांदी दोनों धातुओं में तेजी आती है। लेकिन अभी आज सोने में तो तेजी आई है, लेकिन चांदी के दामों में तेजी नहीं आई है। इसलिए जानकार बताते हैं आने वाले एक से दो हफ्ते में अभी सोने के दामों में गिरावट आएगी। यदि आप भी खरीदने का इंतजार कर रहे हैं तो आपको थोड़ा रुकना चाहिए। चलिए अब जान लेते हैं आज अठारह के रेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। दोस्तों देखा जाए तो आज भारतीय सराफा बाजार के अनुसार अठारह कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव छह हजार बत्तीस रुपए है और दस ग्राम सोने का भाव साठ हजार तीन सौ बीस रुपए है। चलिए अब जान लेते हैं आज बाईस कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। लेकिन उससे पहले आपको बता दें, जहां आज चांदी के दामों में ग्यारह सौ रुपए की गिरावट आई है, ऐसे में आप सभी क्या चाहते हैं सोने में भी इसी तरह से गिरावट आए, तो आप सभी कमेंट बॉक्स में ये जरूर लिखें कि सोने व चांदी के भाव कितने हजार रुपए सस्ते होने चाहिए जिससे आम लोग सोने व चांदी के गहने बनवा सकें। साथ ही वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। दोस्तों देखा जाए तो आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव बहत्तर सौ अड़सठ रुपए है। आठ ग्राम सोने का भाव अट्ठावन हजार एक सौ चौवालीस रुपए है। दस ग्राम सोने का भाव बहत्तर हजार छह सौ अस्सी रुपए है। सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख छब्बीस हजार आठ सौ रुपए है। आपको बता दें आज सोने के दामों में तीन सौ सत्तर रुपए प्रति दस ग्राम की तेजी आई है। चलिए अब जान लेते हैं आज 24 कैरेट यानी शुद्ध सोने के क्या भाव हैं। आज 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव चौहत्तर सौ सैतालीस रुपए है। आठ ग्राम सोने का भाव उनसठ हजार पाँच सौ छिहत्तर रुपए है। दस ग्राम सोने का भाव चौहत्तर हजार चार सौ सत्तर रुपए है। सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख चौवालीस हजार सात सौ रुपए है। आपको बता दें यदि आज आप सोना खरीदने जाएंगे तो आपको एक तोला सोना इंक्लूडिंग जीएसटी छिहत्तर हजार प्रति तोला के आसपास पड़ेगा। वहीं चांदी के दाम इंक्लूडिंग जीएसटी आपको नब्बे हजार रुपए के आसपास पड़ेंगे।